वो मात्र 16 साल की बच्ची थी, देखने में बहुत खूबसूरत थी और उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले के थाना मानिकपुर के अंतर्गत एक विद्यालय आदर्श इंटर कॉलेज की छात्रा थी। उस छात्रा पर जब कॉलेज के शिक्षक इरशाद की नज़र पड़ी तो उसने उस छात्रा को अपना शिकार बना किस तरह बनाया और उसके बाद कॉलेज के अन्य शिक्षक भी किस तरह उसका शोषण करते रहे पाँच महीने तक। और आखिरकार जब उस लड़की का पूरी तरीके से जब शोषण हुआ, उसके पेट में यहाँ तक सूजन हो गई, तब जा कर के घर वालों को बात पता चली, जिसके बाद में वो घर वाले जब पुलिस के पास पहुँचे तो किस तरह पुलिस के हाथों भी उनको निराशा उनके हाथ लगी। पुलिस ने भी उनके साथ में अच्छा बर्ताव नहीं किया। पूरी घटना जानने से पहले आपको बता दें कि शिक्षक का दर्जा बहुत ही पवित्र और बहुत ही ऊंचा माना जाता है। शिक्षक को गुरु गोविंद दो खड़े काके लागो पाए बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। गुरु को गोविंद से भी बड़ा मान करके एक दोहा है, उसमें बताया जाता है कि यह गुरु जी आपका दर्जा तो गोविंद से भी बड़ा है, लेकिन कहीं ना कहीं हमारे समाज का पतन हो रहा है, जिसके साथ में इस पवित्र जो ये रिश्ता होता है गुरु शिष्य का, इसका भी पतन होता चला जा रहा है। तो घटना है हमारे उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश में जुलाई 2023 में ये मामला थाने में आया और उसके बाद में पुलिस ने जो भी बर्ताव किया वो कतई सही नहीं था। दरअसल चित्रकूट जिले में एक विद्यालय जिसका नाम होता है आदर्श इंटर कॉलेज, उसमें हाई स्कूल की छात्रा जो कि 16 साल की थी वो पढ़ती थी। माता पिता सोच रहे थे हमारी बेटी आगे चल के कुछ नाम करेगी, पढ़ लिख के हमारा नाम रोशन करेगी, हमारे देश का नाम रोशन करेगी, लेकिन उनको नहीं पता था कि उसकी बेटी के साथ में ऐसा भी हो जाएगा। जो कॉलेज का शिक्षक था विज्ञान का इरशाद, उसने उस लड़की को एक दिन रोका स्कूल में छुट्टी के बाद, उससे कहा तुम्हारा प्रोजेक्ट वर्क करवाना है, और उसको ले गया अपने छत पर एक कमरा बना हुआ था, क्लासरूम, जिसमें सीसीटीवी नहीं था, नव निर्मित निर्माणाधीन कमरा था, उसमें ले जा करके उसका रेप किया। लड़की को समझ पाती इससे पहले उसका वीडियो बना लिया। वीडियो बनाने के बाद, रेप करने के बाद उस लड़की को वीडियो दिखाया और उसको ब्लैकमेल किया, कहा घर में मत बताना वरना वीडियो वायरल कर देंगे। लड़की चुप रही। धीरे धीरे घटना को दिन बीते, इरशाद नाम का जो शिक्षक था उस लड़की के साथ में ऐसा रोज करने लगा। आखिर में जब उसका मन भरा दो तीन दिन बाद तो उसने अपने साथी शिक्षक मोइन को ये बात बताई। मोइन भी अब उसका रेप करने लगा इरशाद के साथ में। जब मोइन भी ऐसा करने लगा, जो बच्ची थी वो काफ़ी परेशान हैरान रहने लगी, घर आती चुपचाप रहती, गुमसुम रहती। इसके बाद में कॉलेज का एक और शिक्षक आदित्य, उसने वो वीडियो देखा, अब वो भी उन लोगों के साथ में शामिल हो गया।
आपको जानकर हैरानी होगी कि आदित्य के बाद उस विद्यालय का जो प्रिंसिपल था वो भी इन चारों के साथ में शामिल हो गया। अब चारों मिलकर के उस बच्ची का रोज रेप करते, बलात्कार करते और उसको गर्भ निरोधक गोलियां भी रोज खिलाते ताकि कहीं वो प्रेग्नेंट ना हो जाए। अत्यधिक गर्भ निरोधक गोलियां खाने की वजह से जब उसके पेट में सूजन हुई, दर्द शुरू हो गया। काफ़ी दिन तो उसने बताया नहीं घर में, लेकिन जब असहनीय दर्द हुआ तो एक दिन वो अपने घर में रो रही थी। 22 जुलाई 2023 की घटना है ये। तो उसकी माँ गई बेटी के पास, देखा जाके तो बेटी बिस्तर से नीचे पड़ी हुई है ज़मीन में। उठाया उसको, काफ़ी कुछ पूछा, बच्ची रो रही थी। फिर उसने हिम्मत करके उसी दर्द में अपने ऊपर बीत रही है सारी बातें अपनी माँ को बताई। माँ और पिता जब ये बातें सुनी उन्होंने तो वो वहीं पे खड़े रह गए, जगह की जगह पर सन्न रह गए। उन्होंने तुरंत वो थाने पहुंचे। थाने पहुंच करके जो थाना अध्यक्ष था उसने भी उनके साथ में सही व्यवहार नहीं किया, ये ऐसा उनके परिवारीजनों का आरोप है। बताते हैं थानाध्यक्ष ने उनकी एफआईआर नहीं लिखी और उनको अगले दिन बुलाया। कहीं ना कहीं थानाध्यक्ष को ये सारी बातें पता, जब ये चला कि इतना बड़ा इंटर कॉलेज है, उसके प्रिंसिपल पर आरोप है, तो कहीं ना कहीं पैसे बनाने के चक्कर में उसने उनको इन्फॉर्म किया। अगले दिन जब वो पहुंचे बेचारे माता पिता और वो बच्ची थाने में तेईस जुलाई 2023, तो वहां पर एक बीजेपी का नेता बैठा हुआ था। बीजेपी नेता के सामने ही थानाध्यक्ष ने उनके माता पिता से कहा, देखिए आपकी बेटी के साथ में बहुत गलत हुआ और हम उसकी निंदा करते हैं और जो भी दोषी होगा कड़ी उस पर कार्रवाई करेंगे, कड़ी सजा दिलाएंगे, लेकिन प्रिंसिपल का नाम हटा लीजिए एफआईआर से। माता पिता ने इसका विरोध किया। उन्होंने कहा प्रिंसिपल का नाम क्यों हटा लें, लेकिन थानाध्यक्ष और वो बीजेपी नेता उन पर दबाव बनाने लगे, जिसके बाद में वो लोग वहां से चले गए और आत्महत्या की। उन्होंने धमकी भी दी, उन्होंने कहा आत्महत्या कर लेंगे अगर बेटी को इंसाफ नहीं मिला। बताते हैं कार्रवाई इसी तरह चलती रही और अंत में जब ये मामला काफ़ी वायरल हुआ तो सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने अपना प्रतिनिधि मंडल भेजा वहां पर उन लोगों से मिलने के लिए। मामला धीरे धीरे एसपी तक पहुंचा। एसपी ने जांच कमेटी बनाई, मजिस्ट्रेट के सामने उस बच्ची के बयान हुआ और उसके बाद में जाकर के कहीं एफआईआर दर्ज हुई। मामला काफ़ी हाईलाइट हुआ, लेकिन सोचने वाली बात यह है कि हमारे समाज में ऐसा हुआ और हमारे उत्तर प्रदेश में जहाँ पे कहा जाता है भाजपा के योगी बाबा जी उनकी सरकार है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा है और पुलिस का कहीं ना कहीं रवैया जो है वो संतोषजनक नहीं रहा। ऐसे मामले, ये कोई नया मामला नहीं है, ऐसे मामले अगर आप पढ़ते होंगे समाचार पत्र तो उनके माध्यम से आपको कहीं ना कहीं दो चार मामले मिल ही जाएंगे। चिंताजनक बात यह है कि हमारी बेटियां, चलो ठीक है घर में तो सुरक्षित हैं, लेकिन घर के बाहर अब उनको कहाँ पे स्कूल तो भेजना ही है पढ़ाने लिखाने के लिए। अब वहाँ पर जब शिक्षक ऐसा काम करेंगे, ऐसा निंदनीय काम, तो फिर कहाँ जाएंगे अभिभावक और हमारा समाज कहाँ जाएगा। इतना घोर पतन वाली और शर्मनाक बात है हमारे समाज के लिए। इस वीडियो के बारे में।
आपका अगर कोई भी विचार हो, कोई भी मत हो तो कमेंट ज़रूर करें और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.